सबसे महेंगा ब्रांड कौन सा है इंडियन आर्मी की वर्दी देश के गद्दारों को उपर वाला भले ही माफ कर दे लेकिन एक फोजी किसी भी कीमत पे यहां तक कि अपनी जान की कीमत पे भी उसको कभी ही माफ नहीं कर सकता करोडों कमाने वाले भी यह वर्दी नहीं कमा सकते दुनिया के जो बड़े-बड़े करोड़ पती अरब पती बनके बैठे है न जो जिनको आप टीवी पर सिनेमा में हीरो बने वे देखते हो वो भी नहीं है उस वर्दी को कमाने के लाइक क्योंकि वो वर्दी भाई पैसों से नहीं मिलती वो पैसे में नहीं बिक्ती अगर पैसों में बिक्ती तो हर कोई पहन के गुमता और अपने आपको फोजी बोलता उस वर्दी को अगर कमाना है ना तो पैसा नहीं चीए पैसा नहीं बनाना उसके लिए उसके लाइक बनना है अगर उस वर्दी को कमाना है ना तो खुद की जिंदगी खुद की मा की खुशी और अपने बच्पन के सबी दोस्तों के साथ को कुर्बानी पे लगाना पड़ेगा और इस कुर्बानी की हिम्मत जिसमें होती है वही फोजी बनने के लाइक होता है अगर इस वर्दी को कमाना है ना तो खुद को हर मोमा ऐसे बाहर निकाल कर आग में तपाना है कितना बड़ा दिल होता है उस मा का जिसका बेटा या बेटी डिफेंस में होते हैं कुछ पंक्तिया बोलना चाहता हूँ मैं उन सब खुश नसीब और हिम्मत वाले युवाओं के लिए जो अपने आपको उस वर्दी में देखना जाते हैं कि ये आग जलती है तो जलने दे ये आग जलती है तो जलने दे मा अब मुझे तु फोजी बनने दे जाना है उस जगए जाना है उस जगे जहां सुना है मन के मौजी बसते हैं बहुत देख लिये दुनिया चल अब फोजी बनते हैं बहुत जीली नाकाम जिंदगी चल अब देश के लिए कुछ काम करते हैं फरजी के रिष्टों में जिंदगी बरबाद कर डाली चल अब जिन्दगी देश के नाम करते हैं अब फोजी बनते हैं ये शरहदें पुकारती मुझको है ये आतंक की बदबूल अलकारती मुझको है जब लिपट जाओं तिरंगे में तो मुझे आबाद कहना मेरी माँ पल्लू में छिपी हसी तेरी बहुत प्यारी है मेरी माँ पल्लू में छिपी तेरी हसी बहुत प्यारी है जब लिपट जाओं तिरंगे में तो मुझे आबाद कहना मेरी माँ पल्लू में छिपी हसी तेरी बहुत प्यारी है इसलिए मुस्कुराते हुए अपने लाल को गुडबाई कहना ये मोबाइल के स्टेटस देख देख के ठक गया हूँ बन जाओं मैं भी एक दिन सब का स्टेटस खुद के इसी वादे में बन गया हूँ मा के आचल की खुश्बू तो वैसे फीकी होती नहीं कभी पर उसमें थोड़ी से मेरी वर्दी की खुश्बू में विला दूना तो दोनों जहां यहीं मिल जाएंगे मुझे और अगली दो लाइन उन लोगों के लिए बोलना चाहता हूँ अरे बेवफा तुमारे लिए हम मरने का वादा करते थे ना लेकिन सुन इस वर्दी के लिए तो बार बार पैदा होकर मरने का मन करता है और जो यूआ यह बोलते हैं कि मेरी तो लाइप में यार बहुत समझ गया है मैं क्या करूं समझ नहीं आ रहा है तो उनको केबल दो लाइन में में समझा दूगा कि भाई कि तुमारा दुखना बहुत चोटा है बहुत चोटा है यार कि हमने समझ दर को भी सूखते देखा है जब-जब मेहंदी वाले हाथोंનे मंगल सुत्र उतार के रखा है जिन्दगी में समस्या किसके पास नहीं है पर एक वो इंसान भी है जो फोजी की वर्दी में हर समस्या का सामना करके अफना फर्ज नहीं बाता है लेकिन फिर भी रोता नहीं है, मुस्कुराता है वो फोजी जो हर बार छुट्टी से वापस आते समय यही बोल के आता है कि जल्दी फिर लोट के आऊंगा लेकिन ये किसी को नहीं पता होता उसको खुद को भी नहीं पता होता कि वो फिर जल्दी कब आने वाला है है ना हिम्मत है ना हिम्मत मैं जीत फिक्स के मंच से उन सभी फोजी भाईयों को सलाम करता हूँ और उन पोटेंशेल यूद को मोटिवेट करना चाहता हूँ जो फोज में भरती होने का सपना अपने मन में ठान चुके हैं क्योंकि दुनिया में देश का नाम करने का इससे बहतर कोई दूसरा थरीका नहीं हो सकता मैं सेलूड मारता हूँ फोजीयों को जो एक मात्र रियल हीरो है इस कंट्री के फोजी एक तरह की हीरो नहीं है वो एक मात्र रियल हीरो है सेलूड जैहिंद वंदे मात्रव